पिछले वीडियो में हमने जाना था कि कैसे अपनी अंतिम यात्रा में द्रौपदी सहित अन्य सभी पांडव एक एक कर गिरते रहे और युधिष्ठिर उन सबके पाप गिनवाते गए। अंत में युधिष्ठिर अकेले ही सदेह स्वर्ग लोक में पहुंच गए थे। आगे जो हुआ था वो भी आपको आश्चर्यचकित कर देगा। वहां किसको स्वर्ग मिला था और कौन नर्क में गया, युधिष्ठिर ने वे सब देखा। अन्य भी कई रहस्यमयी घटनाएं हुई जिनको जानने के लिए आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। ओम GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। महाभारत स्वर्गारोहण पर्व प्रथम अध्याय के अनुसार स्वर्ग लोक में पहुंचकर धर्मराज युधिष्ठिर ने देखा कि दुर्योधन स्वर्गीय शोभा से संपन्न हो तेजस्वी देवताओं के साथ एक दिव्य सिंहासन पर विराजमान है। दुर्योधन की ऐसी शोभा और संपत्ति देख राजा युधिष्ठिर अमर्ष से भर गए और सहसा दूसरी ओर लौट पड़े। फिर उच्च स्वर से उन सब लोगों से बोले, देवताओं, जिसके कारण हमने अपने समस्त सुहृदयों और बंधुओं का हठ पूर्वक युद्ध में संहार कर डाला और सारी पृथ्वी उजाड़ डाली, उस लोभी और दुष्ट दुर्योधन के साथ रहकर मैं इन पुण्य लोकों को पाने की इच्छा नहीं रखता। मेरी तो वहीं जाने की इच्छा है, यहाँ मेरे भाई हैं। ये सुनकर नारद जी उनसे हंसते हुए बोले, नहीं नहीं, ऐसा ना कहो। स्वर्ग में निवास करने पर पहले का वैर विरोध शांत हो जाता है। ये राजा दुर्योधन देवताओं सहित उन श्रेष्ठ नरेशों द्वारा भी पूजित एवं सम्मानित होते हैं जो कि ये चिरकाल से स्वर्गलोक में निवास करते हैं। इन्होंने युद्ध में अपने शरीर की आहुति देकर वीरों की गति पाई है। नारद जी के ऐसा कहने पर युधिष्ठिर बोले, उस पापी दुर्योधन को यदि ये सनातन वीर लोक प्राप्त हुए हैं तो जो वे वीर महात्मा और सत्यवादी मेरे भाई हैं, उन्हें इस समय कौन से लोक प्राप्त हुए हैं? मैं उनको देखना चाहता हूँ। कुंती के सत्य प्रतिज्ञ पुत्र महात्मा कर्ण से भी मिलना चाहता हूँ। मैं अन्य समस्त राजाओं से मिलना चाहता हूँ। अपने भाइयों से अलग रहकर इस स्वर्ग से भी मुझे क्या लेना है? जहाँ मेरे भाई वहीं मेरा स्वर्ग है। उनके बिना मैं इस लोक को स्वर्ग नहीं मानता। देवता बोले, वत्स, यदि उन लोगों में तुम्हारी श्रद्धा है तो चलो, विलंब ना करो। युधिष्ठिर से ऐसा कहकर देवताओं ने देवदूत को आज्ञा दी, तुम युधिष्ठिर को इनके सुहृदों का दर्शन कराओ। आगे आगे देवदूत जा रहा था और पीछे पीछे राजा युधिष्ठिर। दोनों ऐसे दुर्गम मार्ग पर जा पहुंचे जो बहुत ही अशुभ था। पापाचारी मनुष्य ही यातना भोगने के लिए उस पर आते जाते थे। वहां घोर अंधकार छा रहा था। वह पापियों के ही योग्य था। वहां दुर्गंध फैल रही थी। मांस और रक्त की कीच जमी हुई थी। वहां यत्र तत्र बहुत से मुर्दे बिखरे पड़े थे। राजा युधिष्ठिर मन ही मन बहुत चिंता करते हुए उसी मार्ग के बीच से होकर निकले जहां सड़े मुर्दों की बदबू फैल रही थी। वहां पापाचारी जीवों को बड़ी कठोर यातनाएं दी जा रही थी। वहां उन्होंने देवदूत से पूछा, भैया, ऐसे रास्ते पर अभी हम लोगों को कितनी दूर और चलना है? धर्मराज की ये बात सुनकर देवदूत लौट पड़ा और बोला, बस यहीं तक आपको आना था। महाराज, देवताओं ने मुझसे कहा है कि जब युधिष्ठिर थक जाएं तब उन्हें वापस लौटा लाना।
अतः अब मुझे आपको लौटा ले चलना है। यदि आप थक गए हैं तो मेरे साथ आइए। युधिष्ठिर वहां की दुर्गंध से घबरा गए थे, इसीलिए उन्होंने मन में लौट जाने का निश्चय किया। युधिष्ठिर ज्यों ही वहां से लौटने लगे, त्यों ही उन्हें चारों ओर से पुकारने वाले आर्त मनुष्यों की दीन बाणी सुनाई पड़ी। हे धर्मनंदन, हे पांडुपुत्र युधिष्ठिर, आप हम लोगों पर कृपा करने के लिए दो घड़ी यहाँ ठहरिए। आपके रहने से यहाँ की यातना हमें कष्ट नहीं दे रही है। उनकी करुणाजनक बातें सुनकर भी युधिष्ठिर उन्हें पहचान न सके। वे बोले, आप लोग कौन हैं और किस लिए यहाँ रहते हैं? उनके इस प्रकार पूछने पर वे सब चारों ओर से बोलने लगे, प्रभु, मैं कर्ण हूँ, मैं भीमसेन हूँ, मैं अर्जुन हूँ, मैं नकुल हूँ, मैं सहदेव हूँ, मैं द्रौपदी हूँ और हम लोग द्रौपदी के पुत्र हैं। इस प्रकार वे सब लोग चिल्ला चिल्ला कर अपना अपना नाम बताने लगे। उन बातों को सुनकर राजा युधिष्ठिर मन ही मन विचार करने लगे, मेरे इन महामना भाइयों ने कौन सा ऐसा पाप किया था जिससे ये लोग इस दुर्गंध पूर्ण भयंकर स्थान में निवास करते हैं? क्या मैं सोता हूँ या जागता हूँ? मुझे चेत है या नहीं? ये मेरे मन का भ्रम तो नहीं? उन्होंने दूत से कहा, तुम जिनके दूत हो उनके पास लौट जाओ, मैं वहां नहीं चलूंगा। मेरे निकट रहने से यहाँ मेरे इन दुखी भाई बंधुओं को सुख मिलता है। दूत ने देवराज इंद्र को वहां धर्मपुत्र युधिष्ठिर की कही हुई सारी बातें कह सुनाई। तदंतर इंद्र आदि संपूर्ण देवता वहां आ पहुंचे। देवराज इंद्र ने युधिष्ठिर को सांत्वना देते हुए कहा, महाबाहु युधिष्ठिर, तुम्हें अक्षय लोक प्राप्त हुए हैं, आओ हमारे साथ चलो। तात, तुम्हें जो नर्क देखना पड़ा है इसके लिए क्रोध ना करना। तुमने गुरुपुत्र अश्वत्थामा के विषय में छल से काम लेकर द्रोणाचार्य को उनके पुत्र की मृत्यु का विश्वास दिलाया था, इसीलिए तुम्हें भी छल से ही नर्क दिखलाया गया है। तुम्हारे पक्ष के जो जो राजा युद्ध में मारे गए हैं वे सभी स्वर्गलोक में आ पहुंचे हैं। चलो उनका दर्शन करो। तुम जिनके लिए सदा संतप्त रहते हो वे संपूर्ण शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ महाधनुर्धर कर्ण भी परम सिद्धि को प्राप्त हुए हैं। देवराज इंद्र जब इस प्रकार कह रहे थे, उसी समय शरीर धारण करके आए हुए साक्षात धर्म ने अपने पुत्र कौरवराज युधिष्ठिर से कहा, तुम अपने सुख की परवाह न करके भाइयों के हित के लिए नर्क में रहना चाहते थे। अतः महाभाग, तुम इस तरह से शुद्ध प्रमाणित हुए। तुम में पाप का नाम भी नहीं है, अतः सुखी हो। तुम्हारे भाई नर्क में रहने के योग्य नहीं है। तुमने जो उन्हें नर्क भोगते हुए देखा है वह देवराज इंद्र द्वारा प्रकट की हुई माया थी। तात, समस्त राजाओं को नर्क का दर्शन अवश्य करना पड़ता है, इसीलिए तुमने दो घड़ी तक यह महान दुख प्राप्त किया है। नरेश्वर, सव्यसाची अर्जुन, भीमसेन, पुरुष प्रवर नकुल सहदेव अथवा सत्यवादी शूरवीर कर्ण, इनमें से कोई भी चिरकाल तक नरक में रहने के योग्य नहीं है। धर्म के यों कहने पर युधिष्ठिर ने धर्म तथा समस्त स्वर्गवासी देवताओं के साथ जाकर परम पावन देव नदी गंगा जी में स्नान किया। स्नान करके राजा ने तत्काल अपने मानव शरीर को त्याग दिया। तत्पश्चात युधिष्ठिर उस स्थान को गए जहां वे पांडव और धृतराष्ट्र पुत्र क्रोध त्याग कर आनंद पूर्वक अपने अपने स्थानों पर रहते थे। वहां जाकर उन्होंने देखा कि भगवान श्री कृष्ण अपने ब्राह विग्रह से संपन्न हैं। वीरवर अर्जुन भगवान की आराधना में लगे हुए हैं। इन दोनों ने युधिष्ठिर को उपस्थित देख उनका यथावत सम्मान किया। इसके बाद दूसरी ओर दृष्टि डालने पर कुरुनंदन युधिष्ठिर ने शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ कर्ण को देखा, जो बारह आदित्यों के साथ तेजोमय स्वरूप धारण किए विराजमान थे। फिर दूसरे स्थान में उन्होंने दिव्य रूपधारी भीमसेन को देखा, जो पहले ही के समान शरीर धारण किए मूर्तिमान वायु देवता के पास बैठे थे। युधिष्ठिर ने नकुल और सहदेव को अश्विनी कुमारों के स्थान में विराजमान देखा, जो अपने तेज से उद्दीप्त हो रहे थे। तदंतर उन्होंने कमलों की माला से अलंकृत पांचाल राजकुमारी द्रौपदी को देखा, जो अपने तेजस्वी स्वरूप से स्वर्ग लोक को अभिभूत करके विराज रही थी। राजा युधिष्ठिर ने इन सबके विषय में सहसा प्रश्न करने का विचार किया। तब देवराज भगवान इंद्र बोले, राजन, ये सब युद्ध में शरीर त्याग कर अपनी पवित्र वाणी, बुद्धि और कर्मों के द्वारा स्वर्गलोक पर अधिकार प्राप्त कर चुके हैं। तदंतर भीष्म सहित अन्य सभी वीर युधिष्ठिर से अपने अपने मूल स्वरूप में ही मिले और उन सभी को उत्तम लोकों की प्राप्ति हुई। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परम पिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।